तो गाइज macOS Sequoia 15.1 Apple ने अपडेट रिलीज़ किया है और इस अपडेट के अंदर Apple intelligence फीचर और इस Apple Intelligence फीचर को यूज़ करना है तो कुछ सेटिंग्स को सबसे पहले आपको चेंज करना पड़ेगा। तो सबसे पहले अपडेट है, अपडेट आपको चेक करना है और चेक करके जैसे अपडेट पे क्लिक करेंगे तो ये अपडेट शो होगा और आपका macOS 15.1 update होना शुरू हो जाएगा। तो सबसे पहले इसको अपडेट कर लेना है। तो जैसे आप अपडेट करेंगे तो सबसे पहले टॉप कॉर्नर पे आपको दिखाएगा रेडी Apple Intelligence फीचर, तो इसको एक्टिवेट करना पड़ेगा। इसको एक्टिवेट करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स। तो जैसे आप सेटिंग्स के अंदर आएंगे तो आपको जाना है जनरल और नीचे आपको जो है लैंग्वेज रीजन का ऑप्शन है, इधर आके इसका जो लैंग्वेज है आपको चेंज करना पड़ेगा यूनाइटेड स्टेट। यूनाइटेड स्टेट जब सिलेक्ट करेंगे इसके बाद आप इसको एक्टिवेट कर सकते हैं। इसके बाद दोबारा आपको रिटर्न जाना है सीरी Apple Intelligence के अंदर। तो Apple Intelligence के अंदर आएंगे तो आपको टर्न ऑन Apple Intelligence का ऑप्शन है, इधर आपको एक पॉपअप आएगा। कंटिन्यू करने के बाद समराइज ऑल नोटिफिकेशन आएगा, इसे आपको कंटिन्यू करना है। इसके बाद सीरी का ऑप्शन आएगा, इसे भी आपको कंटिन्यू करना है। और स्पीक टू सीरी, इधर भी आपको कंटिन्यू करना है। टैप टू सीरी, इसे भी आपको कंटिन्यू करना है। जैसे ही कंटिन्यू करेंगे तो आपका सीरी ये एक्टिवेट हो जाएगा, लेकिन इधर थोड़ा आपको टाइम लगेगा। जैसे आपका सीरी रिक्वेस्ट पे जाएगा तो ल-, आपका सीरी एक्टिवेट होने के लिए 5 से 10 मिनट टाइम लगेगा। लेकिन जैसे आप सीरी को चेक करेंगे तो सीरी के अंदर ये आइकन आपको चेंज देखने नहीं मिलेगा तुरंत। इसके लिए आपको 6 से 8 घंटा भी लग सकता है और 24 आवर्स भी टाइम लग सकता है। तो इसके लिए आपको इधर टेंशन नहीं लेना है। और इसके बाद जैसे आप सीरी आइकन के ऊपर क्लिक करेंगे तो टाइप टू सीरी का ऑप्शन आएगा, इधर से आप टाइपिंग कर सकते हैं और सीरी को कमांड भी दे सकते हैं। जैसे आप सीरी को कमांड देंगे तो ये बहुत बेहतरीन तरीके से एक्सेस कर रहे हैं और बहुत सही तरीके से अंडरस्टैंड कर रहे हैं। और कुछ अगर आपने कमांड दिया उसको एक्सेस करके उसका सारे नीड्स का सॉल्यूशन आपको बताएगा। कोई भी पर्टिकुलर एक चीज़ अगर आपको जानकारी करना है तो इस सीरी को कमांड देना है। आप सीरी को कमांड देने के बाद ये बहुत बेहतरीन तरीके से ऑप्टिमाइज कर रहे हैं, लेकिन काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट्स अभी बाकी है। तो फाइनली भाई सीरी एक के बाद एक टाइप होते जाएगा, जो आप बात कर रहे हैं ये टाइपिंग होते जाएगा और not Hindi but accurate English के ऊपर काम कर रहे हैं। और अगर बाई चांस आपने सीरी को ऑफ रखा तो इसको आपको टर्न ऑन कर लेना है। इसके लिए आपको जाना है सीरी और इसके ऊपर क्लिक करना है। तो इधर आपको ऑन करके इसको कमांड देना है। जैसे कमांड देंगे तो सीरी आपका एक्टिवेट हो जाएगा। और इसके बाद ही आप राइटिंग टूल्स यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आपको मैसेज के अंदर जाना है। जैसे मैसेज के अंदर आएंगे तो कुछ अगर आप टाइप करते हैं तो टाइपिंग के अंदर आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद नीचे आएंगे तो आपको राइटिंग टूल्स का ऑप्शन है। अब राइटिंग टूल्स के अंदर आपको proofread, rewrite, friendly, professional, concise, summary, key points, list, stable, तो ये सारे ऑप्शन हैं। आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको शॉर्टली कुछ बनाना है और बहुत बड़ा पेज को रीड करना नहीं चाहते हैं तो आप समराइज यूज़ कर सकते हैं। और कुछ गलत आपने टाइप कर दिया उसको सही करने के लिए रीराइट यूज़ कर सकते हैं। कौन साइज है इसे आप यूज़ कर सकते हैं। तो राइट टूल्स के अंदर काफ़ी सारे ऑप्शन है और एक बहुत बड़ा नेक्स्ट लेवल फीचर है, चाहे आईफोन, आईपैड, मैक सभी के अंदर। और नेक्स्ट नोट्स के अंदर, नोट्स के अंदर Apple Intelligence राइट टूल्स का भी ऑप्शन है। इसके लिए आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको डबल क्लिक करके नीचे आना है, राइट टूल्स का ऑप्शन है। अब राइट टूल्स के अंदर काफ़ी सारे ऑप्शन है, जैसे मैं आपको बताया सारे फीचर को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसके अंदर आपका नीड कौन सा है इसको आपको समझना पड़ेगा। जैसे मैं रीराइट करता हूँ तो इसके अंदर मुझे ये ऑप्टिमाइज करके देगा। अगर मैंने कुछ गलत सेंटेंस यूज़ किया तो वो सही करके देगा। जैसे इधर मुझे बता रहे हैं जो I S eighteen dot one का आर सी डिस्क्रिप्शन लिखा था, after use I S eighteen dot one R C और बीटा टू के अंदर, तो ये सारे डिटेल्स मुझे बता दिया। अगर इसके अंदर मैं डबल क्लिक करके दोबारा इसको मैं शॉर्टली बनाना चाहता हूँ तो मैं समराइज यूज़ कर सकता हूँ। ये मुझे शॉर्टली बताएगा जो इसके अंदर क्या मेंशन है और एक क्विकली पेज बना के देगा जो आप इसको रीड कर सकते हैं। जैसे I S eighteen dot one R C और बीटा टू क्या रिव्यू, इसका battery life, network connectivity, performance, air drop के अंदर क्या फीचर है, तो ये सारे चीज़ को देखने के लिए इस वीडियो को वॉच कीजिए। तो इसके अंदर मैंने मेंशन किया, तो ये एक नया सेंटेंस बना के दिया, आप चाहे तो रिप्लेस कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं। तो ये ए आई टूल्स काफ़ी यूजफुल है और इसके ऊपर ही आपको ए आई टूल्स का ऑप्शन मिल जाएगा। इसके ऊपर क्लिक करके एक एक करके आप यूज़ कर सकते हैं। और ये फीचर वेबसाइट के अंदर भी है, जैसे सफारी के अंदर आया, मैं एक पेज ओपन कर लेता हूँ। तो इस पेज के आने के बाद आपको सिलेक्ट करना है। इस तरीके से आप सिलेक्ट करेंगे तो राइट टूल्स का ऑप्शन जैसे नीचे आएंगे तो राइट टूल्स, इस सारे ऑप्शन आपको मिल रहे हैं, तो इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद नेक्स्ट एक नया फोकस मोड ऐड किया है, Apple Intelligence इंटरेक्शन। इसके लिए आपको नीचे आना है, जाना है फोकस मोड, रिड्यूस इंटरेक्शन, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इस पेज के अंदर आपको सबसे पहले इसको सिलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे किसी भी कॉन्टैक्ट को आप सिलेक्ट करना चाहते हैं और उसे साइलेंट मोड पे डालना चाहते हैं तो इसके लिए ऐड पीपल के ऊपर क्लिक करके जितने भी कॉन्टैक्ट्स है इसको आपको सिलेक्ट करना है। जैसे इधर काफ़ी सारे ऑप्शन है तो इसे आप सिलेक्ट कर सकते हैं और ऊपर आपको जो है साइलेंट मोड का भी ऑप्शन है। तो इसके नीचे ऐप्स का ऑप्शन है, कौन कौन सा ऐप्स को आप साइलेंट मोड पे डालना चाहते हैं, जो नोटिफिकेशन ना आए तो उसे भी आप सेट कर सकते हैं। तो जैसे आप सेट करेंगे इसके बाद आपको आना है फोकस। फोकस के अंदर आने के बाद आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे सिलेक्ट करेंगे एक्टिवेट हो जाएगा और ये आपको आइकन दिखाएगा जो आपका न्यू फोकस ऐड हो गया। और ये भी Apple Intelligence की तरह काम करेगा और टाइमिंग आप लगा सकते हैं कितने घंटे के लिए, कितने टाइम के लिए, तो ऑप्शन भी है। इसके बाद नेक्स्ट फोटो इंटेलिजेंस, इसके लिए आपको सबसे पहले फोटो के अंदर जाना है। तो फोटो जैसे आप ओपन करेंगे एक नया फ्लैश स्क्रीन शो होगा और इसके अंदर आपको गेट जनरेट का ऑप्शन है और इधर आपको बताएगा Apple Intelligence जो क्लीनअप का ऑप्शन है और काफ़ी सारे टूल्स है जो Apple ने ऐड किया है। तो किसी भी आपको एक फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं इस फोटो को सिलेक्ट किया और इधर मुझे एडिट का ऑप्शन है, एडिट के ऊपर मुझे क्लिक करना है, क्लीनअप का ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको थोड़ा सा प्रोसेसिंग में टाइम लगेगा। इसके बाद आपको सिलेक्ट करना है, जैसे आपका ट्रैक पैड से आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं, इस तरीके से आपको सिलेक्ट करना है।
सिलेक्ट करने के बाद ये फ़ोटो गायब हो जाएगा। आप इस तरीके से गायब होगा जैसे साइड में कोई सब्जेक्ट है ही बोल के आपको पता भी नहीं चलेगा। और आप चाहे तो किसी का फेस या किसी सब्जेक्ट को आप ब्लर कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्लीन अप के ऊपर ही क्लिक करना है, राउंड सर्कल बनाना है। जैसे बनाएंगे तो फेस बिल्कुल देखेंगे आप जो ब्लर हो गया। अब इस तरीके का ब्लर किसी सब्जेक्ट को आप दिखाना नहीं चाहते तो आप ब्लर कर सकते हैं। और next iPhone mirroring. iPhone mirroring use करने के लिए सबसे पहले आपके मैक के अंदर जाके डेस्कटॉप डॉक के अंदर आपको चेक कर लेना है। अगर आपके पास एक से ज़्यादा डिवाइस है तो आपको सिलेक्ट करना है कौन सा डिवाइस के अंदर आप यूज़ करना चाहते हैं। डिवाइस को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आएंगे तो आपको कंटिन्यू ऑप्शन आएगा। इधर कंटिन्यू ऑप्शन करेंगे, फ़ोन के अंदर पासकोड एंटर करना है। फ़ोन के अंदर पासकोड एंटर करने के बाद ये थोड़ा सर्च होगा। इसके बाद गेट स्टार्टेड का ऑप्शन है। मैक के अंदर आपको अनलॉक करना पड़ेगा। मैक के अंदर जैसे अनलॉक करेंगे इसके बाद आपका फ़ोन शो होगा और आईफोन मिररिंग को यूज़ कर सकते हैं अपने मैक के अंदर। इसके अंदर सबसे जो बड़ा फीचर है, आप किसी भी फ़ोटो को ड्रॉप कर सकते हैं और कॉल लगाना है, मैसेज करना है, तो ये सारे फीचर फाइनली अवेलेबल है, तो आप इसको चेक कर सकते हैं। तो एक बहुत बड़ा चेंजेस है जो 18.0 के अंदर Apple ने लाया था, लेकिन ये काम नहीं कर रहा था सही से, लेकिन 18.1 के अंदर ये बहुत सही तरीके से काम कर रहे हैं इसके साथ macOS 15.1 के अंदर। और नेक्स्ट वॉइस मेमो के अंदर, वॉइस मेमो के अंदर जैसे ओपन करेंगे फर्स्ट तो एक नया फ्लैश स्क्रीन शो होगा, तो उसके ऊपर आपको स्टार्ट करना है। इसके बाद आपको क्लिक करना है और ये वॉइस रिकॉर्ड आप तो सुन सकते हैं, लेकिन इसके अंदर लाइव ट्रांसक्रिप्शन का ऑप्शन है। अब लाइव ट्रांसक्रिप्शन आप देख सकते हैं, लेकिन ये Hindi के अंदर नहीं, इंग्लिश के अंदर है। इसके साथ आपको रिप्लेस का ऑप्शन है। जैसे आप एडिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो रिप्लेस, अब रिप्लेस के ऊपर जैसे मैं क्लिक करता हूँ और जो मैं बात कर रहा हूँ इसके साथ ये टाइपिंग होते जा रहे हैं, तो एक लाइव ट्रांसक्रिप्शन का ऑप्शन है। और इधर से आप इसको रिप्लेस तो आप कर सकते हैं। इसके साथ जैसे आप डन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको ऑप्शन देखने मिलता है सेव न्यू रिकॉर्डिंग और सेव रिकॉर्डिंग। आप चाहे तो इसको सेव कर सकते हैं, आप चाहे तो न्यू रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। तो वॉइस मेमो के अंदर भी भाई नेक्स्ट लेवल चेंजेस किया Apple ने। नेक्स्ट नोटिफिकेशन, अब नोटिफिकेशन के अंदर समराइज फीचर है। अब जैसे नोटिफिकेशन आता है तो समराइज फीचर है, इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स और नीचे आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन है और इधर देखेंगे तो समराइज प्राइवेसी का ऑप्शन है। तो इस टॉगल को आपको ऑन रखना चाहिए Apple Intelligence यूज़ करने के लिए। और नेक्स्ट फीचर है एयर ड्रॉप के अंदर किसी भी एक पर्टिकुलर चीज़ को आप एयर ड्रॉप करते हैं तो ये काफ़ी क्विक और काफ़ी फास्ट काम कर रहे हैं। और एयर ड्रॉप का एक नया आइकन आपको देखने मिल रहा है। तो जैसे आप एयर ड्रॉप करते हैं इसका नया लुक और एक नए एनिमेशन के साथ, तो एक बहुत बड़ा अपग्रेडेड है। और मैसेज के अंदर जाके किसी को I message करते हैं तो इमोजीज के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा अपग्रेड किया, काफ़ी नए नए इमोजीज आपको देखने मिलता है। तो ये सारे इमोजीज आप यूज़ कर सकते हो एक लुक लाइक। और Apple Intelligence तो फिलहाल जेनमोजी, ग्राउंड प्ले ये भी आने वाला है बीटा टू के अंदर, तो इसलिए आपको वेट करना है नेक्स्ट अपडेट का, अगर ये सारे फीचर्स और Apple Intelligence को यूज़ करना चाहते हैं। और ये अपडेट आया था कल रात के साढ़े आठ बजे, इसको अपडेट करने के बाद यूज़ कर रहा हूँ। कल रात को भी यूज़ किया था, आज सुबह से भी यूज़ कर रहा हूँ। इसके बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ।
और परफॉर्मेंस की बात करें तो भाई परफॉर्मेंस ठीक ठाक ही देखने मिल रहा है। इसके अंदर बैटरी ड्रेन का इशू नहीं है, ना तो ओवर हीटिंग ना बैटरी लाइफ में कुछ कम देखने मिल रहा है, काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट्स मुझे लग रहे हैं। तो अगर आप लोग macOS 15.1 अभी तक अपडेट नहीं किया तो इसको अपडेट कर सकते हैं, काफ़ी सारे फीचर्स हैं। और कुछ पूछना है, जानना है तो कमेंट्स कर सकते हैं। वीडियो अगर आपके लिए यूजफुल लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल की नोटिफिकेशन ऑल पे रखिए, जब मेरा वीडियो आएगा तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर फिर मिलेंगे, गुड बाय।